फ्लिपकार्ट का सेल आज जो प्लस मेंबर है उनके लिए 12 बजे से स्टार्ट हो जाएगा, मतलब 15 तारीख से ही 12 बजे से स्टार्ट हो जाएगा गाइस। तो मेरे पास है प्लस, तो आप देख सकते हैं तीन घंटे में मेरा अभी स्टार्ट होने वाला है और अभी बजे हुए हैं आठ पच्चीस, तो जस्ट बारह बजे जो है वो हो जाएगा साढ़े तीन घंटे में। तो गाइस यहाँ पे बहुत अच्छे डील आपको देखने को मिलेंगे, जहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे डील आपको देखने को मिलेंगे। जहाँ पे आईफोन ऐसी है गाइस जो कि सैंतीस हज़ार रुपये में मिलता है, अड़तीस हज़ार रुपये में, वो आपको सिर्फ पच्चीस हज़ार रुपये में देखने को मिलेगा। तो और इससे अच्छा प्राइस नहीं मिल सकता। मैं आपको लाइन से बताता हूँ, बजट सेगमेंट, हाई सेगमेंट सब फ्लैगशिप में। तो स्टार्ट करते हैं गाइस। यहाँ पे आप देख सकते हैं आईफोन एस ई जो ट्वेंटी ट्वेंटी है वो पच्चीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में हम लोग को देखने को मिलता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे प्राइस। वहीं पे नीचे बात करेगा गाइस आईफोन एक्स आर की, तो गाइस ये सैंतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में देखने को मिलता है, जहाँ पे गाइस इसका प्राइस है सैंतालीस हज़ार के आसपास, जैसा कि आपको पता है। जो अभी बावन हज़ार रुपये दिखा रहा है गाइस इसका प्राइस, पर सैंतालीस के आसपास मिलते रहता है बीच बीच में। तो बहुत ज़्यादा प्राइस ड्रॉप हुआ है यहाँ पे। वहीं पे इलेवन प्रो की बात करें गाइस तो उसका भी प्राइस ड्रॉप है, यहाँ पे आप देख सकते हैं अस्सी हज़ार रुपये में आपको इलेवन प्रो मिल रहा है आईफोन। और वहीं पे गाइस एफ फोर्टी वन है वो चौदह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये में आपको देखने को मिल रहा है, जहाँ पे आईफोन ट्वेल्व कमिंग सून है गाइस। और मैं आपको बता दूँ जो गूगल पिक्सल फोर ए है ये उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में सिर्फ कुछ दिन के लिए ही आपको देखने को मिलेगा। तो ये बहुत अच्छा जो है प्राइस है गूगल पिक्सल फोर ए का, जहाँ पे बत्तीस हज़ार रुपये इसका प्राइस हो जाएगा बाद में। वहीं पे रियलमी सेवन आई आप देख सकते हैं जो अभी अभी लॉन्च हुआ है, ग्यारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये फर्स्ट सेल इसका होने वाला है। जहाँ पे वीवो अगर मुझे इतना पसंद नहीं है, आप देख सकते हैं। और वहीं पे पोको सी थ्री की बात करेगा इस तो आप देख सकते हैं यहाँ पे स्क्रीन में सात हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये में आपको देखने को मिलेगा तीन बत्तीस वाला। वहीं चार चौंसठ की बात करेगा इस तो आठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। इसमें कोई प्राइस कट नहीं हुआ है क्योंकि इसका भी अभी फर्स्ट सेल है। और वहीं पे गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पे जो टेक्नो का कैन कैमॉन सिक्सटीन है गाइस, ये बेस्ट फ़ोन है गाइस दस हज़ार रुपये में, आप देख सकते हैं यहाँ पे। और वहीं पे गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं इन्फिनिक्स हॉट टेन भी आपको देखने को मिल रहा है दस हज़ार रुपये में। और ये जो कैनो कैमॉन सिक्सटीन है टेक्नो को वो ग्यारह हज़ार रुपये में, जहाँ पे आपको सिक्सटी फोर मेगा पिक्सल का कैमरा देखने को मिलेगा, जो बहुत अच्छी बात है। वहीं पे गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पे रियलमी का जो सी इलेवन है वो बहुत प्राइस कट आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, जहाँ पे मुझे पता है कि ये साढ़े सात से आठ हज़ार रुपये के बीच में आता था, तो छः हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये में आपको देखने को मिल रहा है एक अच्छा फ़ोन रियलमी का।
वहीं पे गाइस रियलमी सी ट्वेल्व की बात करेगा इस तो सात हज़ार चार नौ सौ निन्यानवे रुपये में आपको देखने को मिलेगा। तीन बत्तीस वाला वेरिएंट। वहीं पोको एक्स थ्री की बात करेगा इस तो सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में आपको देखने को मिलेगा ये फ़ोन, जहाँ पे उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का फ़ोन का प्राइस बहुत ज़्यादा कट हुआ है। जहाँ पे अगर आप इस फ़ोन को जानते हैं अच्छे से तो आपको पता है पोको एक्स टू बहुत ज़्यादा धूम मचा चुका है मार्केट में। और पोको एक्स थ्री भी इसी टाइप का फ़ोन है गाइस, जहाँ पे रिफ्रेश रेट वन ट्वेंटी हर्ट्स ये सब आपको देखने को मिलेगा। वहीं पे पोको एम टू प्रो की बात करें गाइस तो ये चौदह हज़ार से पंद्रह हज़ार रुपये का फ़ोन था गाइस, जहाँ पे इसका प्राइस सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये दिखा रहा है। पर गाइस बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में आपको ये फ़ोन देखने को मिलेगा। तो इसमें भी प्राइस कट हुआ है गाइस, आप इसके तरफ भी जा सकते हैं। और गाइस किसी को हेल्प चाहिए, अगर किसी के पास फ्लिपकार्ट प्लस नहीं है तो मैं उसका ज़रूर हेल्प करूँगा। और रियलमी सेवन आप ले सकते हैं तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में। रियलमी का नार्जो ट्वेंटी आप देख सकते हैं दस हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये, forty eight mega pixel camera. Guys ये नार्जो का अभी अभी लॉन्च हुआ फ़ोन है, जो कि बहुत अच्छा फ़ोन है गाइस। और साथ में रेडमी ने एट प्रो की बात करेगा इस नोट एट प्रो की, तो ये आपको अठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में देखने को मिलेगा। मुझे नहीं लगता ये फ़ोन लेने लायक है क्योंकि बहुत ज़्यादा प्राइस दिखा रहा है इसका। और गाइस यहाँ पे रियलमी सी फिफ्टीन आप देख सकते हैं आठ हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये में आपको देखने को मिलेगा। वहीं पे पोको एक्स टू की बात करेगा इस तो उसका भी प्राइस ड्रॉप हुआ है यहाँ पे सोलह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये में आपको देखने को मिलेगा। तो पोको एक्स थ्री भी अच्छा फ़ोन है गाइस और लेटेस्ट है, तो उसके तरफ जाएँ तो ज़्यादा अच्छा है। वहीं पे गाइस रियलमी सेवन प्रो की बात करें गाइस तो उसका कोई प्राइस ड्रॉप नहीं हुआ है। और सबसे अच्छा जो सबसे अच्छा यहाँ पे गाइस फ़ोन है वो पोको एम टू, जो कि redmi 9prime के नाम से अमेज़ोन में आपको देखने को मिलेगा, जिसमें चार चौंसठ आपको देखने को मिलता है। वहीं पे गाइस यहाँ पे ये फ़ोन आपको छः जी बी रैम के साथ आपको देखने को मिलेगा और चौंसठ जी बी इंटरनल। वहीं पे गाइस जो बेस्ट डील है यहाँ पे सैमसंग किसी को लेना है तो जो गैलेक्सी ए फिफ्टी एस है गाइस वो दी बेस्ट फ़ोन हो जाता है गाइस। सिर्फ तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में आपको देखने को मिलेगा। अगर आपको गेमिंग नहीं करना है बहुत ज़्यादा तो ये फ़ोन आपके लिए बेस्ट होता है गाइस। एक अच्छा फीचर फ़ोन आपको देखने को मिलेगा, फुल आपको फुल परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा गाइस। और सिक्योरिटी की बात करें गाइस तो बहुत ज़्यादा अच्छा है सिक्योरिटी के मामले में ये फ़ोन। वहीं पे ए सेवेंटी एस की तरफ जा सकते हैं, लेकिन ये लेना अच्छा नहीं होगा इस डेट में। तो तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में ए फिफ्टी एस बहुत अच्छा फ़ोन है गाइस, आप इसकी तरफ जा सकते हैं। वहीं पे गाइस मैंने आपको बताया कि मोटोरोला का ई सेवन प्लस आप ले सकते हैं आठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में, जो कि बहुत अच्छा फ़ोन है गाइस। जहाँ पे मोटोरोला वन फ्यूज़न प्लस की बात करें गाइस तो सेवन थर्टी जी के साथ आता है, सत्रह हज़ार रुपये का फ़ोन है गाइस, जो आपको सिर्फ पंद्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में देखने को मिलेगा। वहीं पे गाइस जो फ़ोन है मोटोरोला का जी नाइन, इसके तरफ भी आप जा सकते हैं, नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में सिर्फ आपको देखने को मिलेगा।
आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। और जिसको भी गाइस फ्लिपकार्ट से फ़ोन परचेस करना है, अगर आपके पास प्लस है तो आपको जो ऑफ़र है वो अच्छे से देखने को मिलेगा, वरना आपको पता है कि फ्लिपकार्ट में कुछ देर के लिए ही रहते हैं, बाकी सब बहुत जल्दी सेल हो जाते हैं। And thanks for watching.